नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी सहायक अध्यापकों के आकलन परीक्षा की तैयारी को ले। तो आप सभी का आकलन परीक्षा बहुत जल्द होने वाला है, इसलिए आप सभी तैयारी में जरूर जुड़ लग जाएंगे और जो तैयारी नहीं कर रहे हैं वो भी धीरे धीरे जुड़ने का प्रयास कीजिए, क्योंकि नहीं जुड़ने से यहाँ पर पास होते होते भी आदमी फेल कर जाता है। इसलिए इससे आप इसको छोटे एवज में नहीं लेंगे। ये जो आकलन परीक्षा है इससे आपको वेतनमान भी मिल सकता है। ये आप दिमाग में नहीं रखेंगे कि ये तो आकलन है, सिर्फ दस परसेंट के लिए हम दे रहे हैं। सरकार का कब दिमाग घूमेगा कोई गारंटी नहीं है। जितने पास रहेंगे उन सभी को वेतनमान दे देंगे और जो पास नहीं रहेंगे उनको वेतनमान नहीं मिलेगा। तो आप जुड़ करके पढ़िए। चलिए दोस्तों, अब एक बात बता दें, यदि आप JHARKHAND में sahaykadhyapk आकलन परीक्षा की तैयारी में महसूस कर रहे हैं कि हम नहीं पास कर पाएंगे, महसूस कर रहे हैं कि हम कमज़ोर हैं, महसूस कर रहे हैं कि क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें, कहाँ जुड़ें, किससे जुड़े, कैसे तैयारी करें जिससे हंड्रेड परसेंट हम पास करें, क्या पढ़ लें, तो ऐसे दिमाग में बहुत सी बातें सभी की चल रही है। तो सभी की जब ऐसी बातें चल रही है तो उन सभी का एक ही इलाज है कि आप अपने टेक्स्ट बुक को पढ़िए, कहीं जुड़िए या न जुड़िए, अपने टेक्स्ट बुक को पढ़ लीजिए, आप पास कर जाइएगा, क्योंकि सफलता इतनी आसान चीज़ नहीं होती, कुछ ना कुछ करना पड़ता है। अब रही बात कि आप अपने टेक्स्ट बुक से संबंधित आधारित प्रश्न को नहीं ढूंढ पा रहे, नहीं पढ़ पा रहे, आपके पास समय नहीं है क्योंकि पारिवारिक हो गए हैं, तो आपके लिए हम यहाँ पर हमारा यूट्यूब टीम काम कर रहा है और सिर्फ और सिर्फ sahaykadhyapk आकलन परीक्षा पर ही हमारा टीम काम कर रहा है। तो आप सभी को बहुत ही सफिशिएंट मटेरियल, एनसीईआरटी सारे टेक्स्ट बुक का नोट्स, पीडीएफ मटेरियल और उसी उसी स्तर का प्रैक्टिस सेट, मॉडल सेट सारा तैयार किया जा रहा है और आपको यहाँ पर दिया जाता है और आप उसे जुड़ करके तैयारी, चाहे आप कहीं भी रहें, कहीं भी कुछ कुछ करें, शाम को भी आपको समय मिलता है तो आपके व्हाट्सएप पर सारा चीज़ डाला हुआ रहेगा, वहाँ से जा करके आप एक बार पढ़ लीजिए, तैयारी कर लीजिए और उसके बाद देखिए आपका जो है एक सौ एक परसेंट पास होने का गारंटी आपको बनता है। तो आपको जितना नोट्स मटेरियल दिया जाए, जितना वीडियो दिया जा रहा है, बस वीडियो को देख लीजिए, नोट्स को पढ़ लीजिए और दिक्कत है तो बात कर लीजिए nine six three one zero five four two two six पर, यहाँ आपको सारी समस्या का समाधान मिलता रहेगा। तो वीडियो देखने के बाद इस फ़ोन नंबर पर जरूर कॉल करेंगे। तो चलिए चलते।
आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं आपको यहाँ पर class छः का एक्सरसाइज सत्रह दशमलव एक परिमाप एवं क्षेत्रफल, तो उसका परिमाप का आज हम पूरा पार्ट को कवर अप करेंगे। तो आपको बता देते हैं जितने भी यहाँ पर राज्य स्तरीय एग्जाम हुए हैं उसमें परिमाप से एक प्रश्न और दो प्रश्न लगभग निकल के आते हैं। तो परिमाप सेक्शन जो है आपका बहुत इंपॉर्टेंट है और परिमाप देखिए होता बहुत ही अच्छा प्रश्न है और इसमें किसी भी प्रकार के कोई फार्मूला की आवश्यकता नहीं पड़ती है। लेकिन आपके दिमाग में अगर बैठा हुआ है कि फार्मूला की जरूरी ही है तो आप फार्मूला जो जो भी आएंगे वो सारा चीज़ों को हम यहाँ पर कवर अप आपको करवा देंगे। और यदि आपको आज के बाद परिमाप में कोई प्रॉब्लम होगा तो हमको बताइएगा, ठीक है। तो परिमाप मतलब क्या होता है, तो चारों तरफ से, चारों तरफ से जो जगह होता है उसके माप करना, उसका माप करना, बाहर बाहर चारों तरफ जो है उसको गिन माप कर लेना, उसका दूरी बता देना, ये जो है पूरा परिमाप कहलाता है। चारों तरफ से यहाँ पर घिरा हुआ भाग की दूरी जो है वो परिमाप कहलाएगा, ठीक है। यानी कहने का मतलब परिमाप किसी का भी निकालना है तो आप जहाँ से शुरू कीजिए वहीं पर चलते हुए अंत कर दीजिए तो वो परिमाप आपका निकल गया। एक चक्कर पूरा होने में जो लगा वो परिमाप हो गया ना, चाहे वो आकृति किसी भी प्रकार का हो। तो आकृति जब कुछ जैसे वर्ग हो आया तो, तो यहाँ तो कुछ फार्मूला बनते हैं, लेकिन कभी-कभी कुछ ऐसा प्रश्न होता है जो आकृति पर आधारित होता है, तो उसको जहाँ से चले हैं, जहाँ से चलना प्रारंभ किए वहीं पर अंत करना होता है और मान को जोड़ते चलते हैं तो उससे परिमाप हम लोग का निकल जाता है। जैसे इस फिगर की बात करें कि इसका परिमाप निकालिए तो ए से चलना शुरू कीजिए आप, तो ए बी, फिर बी सी, फिर सी डी, फिर डी ई और फिर ई ए। तो ए आ गया ना, ए से चलना शुरू किए थे, ए पर आ गए, तो देखिए यहाँ पर कितना हो गया, सात पाँच बारह और बारह और तीन कितना हो गया, पंद्रह और तीन अट्ठारह और आठ क्या कीजिएगा छब्बीस, यही गिन दिए तो जो जोड़ दिए वही परिमाप हो गया मेरा एक बार। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जा रहा है, छब्बीस आ रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर नोट्स हमने कुछ बना दिया है जो आप लोगों के लिए यहाँ परचेज होता है, नोट्स आप लोग लिए हैं। तो जहाँ से प्रारंभ किए वहीं पर चलते हुए अंत करेंगे, वही एक बार जो अंत करेंगे वो परिमाप है। हमको परिमाप ज्ञात करने की किसी भी सूत्र की आवश्यकता नहीं है, सभी भुजा को जोड़ दीजिए वही आपका परिमाप हो गया। यानी परिमाप क्या है, तो सभी भुजाओं का योग है, सिंपल भाषा में कहिएगा तो। अब इसका परिमाप निकालने के लिए सभी भुजा, एक भुजा ए बी था, फिर बी सी था, फिर सी डी था, फिर डी ई था, फिर ई ए। तो देखिए ए से चलना शुरू किए थे और ए पर यहाँ आके लास्ट कर दिए, ये परिमाप हो गया। सात पाँच बारह तीन पंद्रह तीन अट्ठारह और आठ छब्बीस हो गया, ठीक है, वेरी गुड। चलिए तो इसी तरह से प्रश्न मिलेगा आपको, बनाते चलना है। परिमाप ज्ञात करें, परिमाप ज्ञात करें, आकृति का परिमाप निकालिए। चलिए प्रश्न है, ठीक है, ए से स्टार्ट कीजिए, ए सी एक भुजा ए सी हो गया सात, फिर सी बी पाँच बारह और फिर बी ए। तो ए से चले ए पर पहुंच गए तो सात पाँच बारह और तीन कितना हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह किस में है, सी में। चलिए इसका आंसर निकल गया, ओके। देखिए यहाँ पर बनाया हुआ है, यहाँ पर बनाया हुआ है, पंद्रह सेंटीमीटर आया है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अब आकृति इसको देखिएगा, इसका परिमाप बोल रहा है, इसमें क्या सूत्र लगाइएगा, कोई सूत्र नहीं है, बस वही सूत्र है कि जहाँ से चलना शुरू किए वहीं पर लास्ट कर दीजिएगा तो आपका परिमाप निकल गया, ठीक है। तो ए से बी की ओर चलेंगे, ए बी चलेंगे, सबसे पहले ए से चलते हैं तो ये दो सेंटीमीटर हो गया। फिर क्या चलेंगे, बी सी चलेंगे तो बी सी एक हो गया। फिर क्या चलेंगे, सी डी चलेंगे तो ये तीन हो गया। फिर क्या चलेंगे, डी ई चलेंगे तो ये भी एक हो गया। फिर क्या चलेंगे, यहाँ पर ई एफ चलेंगे तो ये भी कितना हो गया, ई एफ तीन हो गया। फिर क्या चलेंगे तो यहाँ पर एफ जी चलेंगे, वो कितना हो गया, एक हो गया। फिर क्या चलेंगे, जी ए, देखिए जी ए, ए से चले थे, ए भी पहुंच गए, जी ए दो हो गया। इसको जोड़ दीजिए, दो एक तीन, तीन छः एक सात, तीन दस और एक ग्यारह और दो तेरह, यानी तेरह सेंटीमीटर इसका आंसर आ रहा है। इसमें ऑप्शन है कहीं तेरह नहीं, दस है, पंद्रह ग्यारह है, इसका आंसर होगा कोई नहीं, ठीक है। <clears throat> अगला देखिएगा, अगला है तीस सेंटीमीटर लंबा और बीस सेंटीमीटर चौड़ाई वाले आयत का परिमाप निकालिए। देखिए अगर सूत्र आपको याद है तो बहुत अच्छा बात है, सूत्र बैठा दीजिए, और सूत्र नहीं याद है तो हमको आयत बनाना है, आयत के बारे में तुम्हें जानकारी है ना। आयत में क्या है, तीस सेंटीमीटर लंबा थी तीस सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर चौड़ा थी बीस सेंटीमीटर। अब ई तीस है तो इहो का होगा तीस होगा, और ई बीस है तो इहो का होगा बीस होगा, ठीक है। अब आयत का परिमाप ज्ञात कीजिए, तो परिमाप मतलब यहाँ से शुरू कीजिए ना, ए से, यहाँ बी है मान लीजिए, यहाँ सी है, यहाँ डी है, तो ए बी तीस, बी सी बीस पचास, तीस अस्सी और बीस सौ, ठीक है, कितना हो गया सौ हो गया। तो सौ सेंटीमीटर यहाँ पर आयत का परिमाप हो गया। ओके, आयत का परिमाप कितना हो गया सौ सेंटीमीटर हो गया, यही आपका आंसर हो गया। तो इस तरह से, और नहीं तो फार्मूला यदि आपको तो फार्मूला से बना लीजिए, तो क्या हो जाएगा टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, तो टू इंटू लंबाई है तीस और चौड़ाई है बीस, तो तीस बीस पचास, पचास दूनी सौ, यही हो गया इसका राइट आंसर, ठीक है। चलो अगला देख लीजिएगा, तो यहाँ देखिए बिना सूत्र के और यहाँ पर सूत्र से दोनों से बनाया हुआ है आपको नोट्स, तो आप देख लीजिएगा इसको। अगला है पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग का परिमाप ज्ञात कीजिए। देखिए परिमाप है, आपको सूत्र नहीं याद है, कोई बात नहीं है, तो सबसे पहले वर्ग बनाइए, वर्ग हम बना लिए। अब आप बताइए वर्ग में क्या होता है, तो सभी भुजा बराबर होती है, ठीक है, यानी ई अगर पाँच है तो इहो पाँच है, इहो पाँच सेंटीमीटर है और इहो पाँच सेंटीमीटर है, ठीक है। अब इसका ए से चलना प्रारंभ कीजिए, ए बी सी डी, तो ए से बी पाँच, बी से सी पाँच दस, और सी से यहाँ पर डी तो दस पंद्रह, और डी से ए बीस, तो बीस हो गया, बीस से निकालिएगा। और नहीं तो देखिए <clears throat> पाँच वर्ग, वर्ग मतलब क्या होता है समचतुर्भुज, तो सम माने देखिए जैसे आ गया, और चतुर्भुज तो चार को भुजा बराबर, तो फोर गुने भुजा होता है, क्या होता है फोर गुने भुजा, तो फोर गुने भुजा कितना है पाँच, तो चार गुने पाँच यानी कितना हो गया बीस सेंटीमीटर, ये आंसर हो गया, ठीक है। तो बीस ऐसे भी आएगा, आ, ये देखिए आपको नहीं फार्मूला याद है तो भी आप इसे बना लीजिए, आप फार्मूला याद है तो इसे बना लीजिए, दोनों आपको मिल गया, ठीक है। तो दोनों चीज़ आपको हम यहाँ पर दे दे रहे हैं। अब देखिए कह रहा है तीन सेंटीमीटर वाले समबाहु त्रिभुज का परिमाप ज्ञात कीजिए। समबाहु त्रिभुज पहला देखिए, अगर फार्मूला नहीं याद है तो समबाहु त्रिभुज का परिमाप, समबाहु मतलब सब भुजा बराबर, तो कहने का मतलब तीन सेंटीमीटर, तो ई तीन, तो इहो तीन, तो इहो तीन, तो कितना हो गया इसका परिमाप, तो तीन तीन छः और तीन नौ, नौ सेंटीमीटर। अब फॉर्मूला देखिएगा तो समबाहु त्रिभुज, देखिए त्रिभुज समबाहु, तो समबाहु त्रिभुज का परिमाप बराबर हो जाएगा तीन गुने भुजा, ठीक है। तो तीन गुने भुजा, भुजा कितना है तीन सेंटीमीटर है, तीन, तो तीन गुने तीन यानी नौ सेंटीमीटर। ऐसे देखिएगा तो सूत्र से ऐसे हो गया, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले सम पंचभुज का परिमाप ज्ञात कीजिए। देखिए सम पंचभुज क्या कह रहा है आपको, ध्यान दीजिए, सम पंचभुज, तो पंचभुज माने पांच भुजा और सब बराबर है, ठीक है। तो उसका हो जाएगा सूत्र देखिएगा, सम पंचभुज का परिमाप बराबर हो जाएगा पांच गुने भुजा, ठीक है। तो पाँच गुने भुजा, भुजा पाँच सेंटीमीटर है, तो पचा कितना हो गया पच्चीस, पच्चीस किस में है तो डी में, डी इसका राइट आंसर। हम देखिए सम एकदम जरूरी कहना है, सम कहेगा तभी पाँच गुने भुजा, तो पंचभुज खाली कहेगा तो इसका कोई गारंटी नहीं है कि भुजा कितना कितना का, लेकिन सम पंचभुज कह दिया तो पाँच गुने भुजा, सम चतुर्भुज कह दिया तो चार गुने भुजा, चतुर्भुज है चार गुने भुजा। अब यदि सम षष्ठभुज कह दिया तो षष्ठभुज माने छः हो गया, तो यहाँ पर छः गुने भुजा, लेकिन सम आगे लगा हुआ है, खाली षष्ठभुज से नहीं होगा, सम षष्ठभुज कहेगा तब छः गुने भुजा होगा, एकदम कंफर्म रख लीजिए। तो इस तरह से आप कर सकते हैं, और नहीं तो देखिए आपको बेसिक चीज़ बताइए दिए हैं कि उसको बना लीजिए, और देखिए यहाँ पर ये बेसिक चीज़ इसमें भी दे दिए हैं, ऐसे करके भी आप लोग बना सकते हैं। तो आपको जैसे इच्छा लगे, परिमाप का नहीं छोड़ना है, एक भी, एक भी क्वेश्चन परिमाप का नहीं छोड़ना है, ठीक है। अब देखिए एक कबूतर जो है एक आयताकार टेबल की सतह के किनारे किनारे चलता है और एक चक्कर लगाता है और जहां से प्रारंभ करता है वहीं वापस आ जाता है। यदि टेबल की लंबाई 10 सेंटीमीटर और चौड़ाई 8 सेंटीमीटर है तो कबूतर द्वारा तय की गई दूरी क्या पूछ रहा है बताइए। तय की गई दूरी मतलब आप क्या निकालिएगा, परिमाप है ना निकालिएगा। तो परिमाप के लिए क्या होगा, तो देखिए आयताकार टेबल है, एक कबूतर आयताकार टेबल और 10 सेंटीमीटर लंबा और 8 सेंटीमीटर चौड़ा है, बताइए तो कितना चला। आयताकार टेबल है ना जी, आयताकार टेबल इसी के किनारे किनारे उछल रहा होगा कबूतर, तो यहाँ से स्टार्ट किया तो ये 10 है और ये 8 है, फिर यो 10 हो जाएगा और यो 8 हो जाएगा, क्यों आयत है तो 10 और 10 कितना हो गया 20 और 8 28 और 8 36, 36 सेंटीमीटर वो चला, यही ना चला, तो 36 किसमें है, डी में, राइट आंसर हो गया। और नहीं तो फॉर्मूला से लीजिएगा तो दो इंटू कितना हो गया, लंबाई प्लस चौड़ाई, तो 10 प्लस 8, तो दो इंटू कितना हो गया 18, 18 दूनी कितना हो गया 36, ये आंसर हो गया, हो गया ना। चलिए आगे देखिए अब आ, अगला देखिएगा, ये बनाया हुआ है आप लोगों के लिए, देखिए ये आप लोगों के लिए जो नोट्स परचेज करते हैं उनके लिए बनाया हुआ है। आगे देखिएगा, 20 मीटर लंबे तथा 15 मीटर चौड़े आयताकार भूखंड के चारों ओर कंटीले तार से घेराबंदी करनी है, ठीक है। 20 मीटर लंबे तथा 15 मीटर चौड़े आयताकार भूखंड के चारों ओर कंटीले तार से घेराबंदी करनी है। 20 रुपये प्रति मीटर की दर से घेराबंदी करने की लागत कितनी होगी। देखिए 20 मीटर लंबा है, 15 मीटर चौड़ा है और भूखंड के चारों ओर से एक कंटीली तार से बंद कर देना है। 20 रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर से इसका खर्च पड़ा है तो कितना होगा। तो सबसे पहले परिमाप आप निकाल दीजिए, तो परिमाप का हो गया टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, तो 20 प्लस कितना हो गया 15, तो 20 प्लस पंद्रह पैंतीस और पैंतीस दूनी सत्तर, कितना हो गया सत्तर हो गया है ना। तो सत्तर, सत्तर आपका हो गया, ठीक है। तो सत्तर जब हो गया तो अब देखिए इसमें सत्तर इसका क्या हो गया, तो सत्तर इसका परिमाप हो गया। अब बीस रुपये प्रति मीटर, एक मीटर का खर्च काम करने में बीस रुपया ले रहा है, तो यहाँ पर कितना है सत्तर मीटर हुआ है, तो सत्तर मीटर है और एक मीटर का खर्च बीस रुपया, तो सत्तर गुने बीस कर दिएगा तो सात दूनी चौदह, चौदह सौ हो गया, कितना हो गया चौदह सौ रुपया, यही इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए बना भी दिए हैं हम, आप चारों तरफ से देख लीजिएगा। अब देखिए एक आयताकार मैदान बीस मीटर लंबा और दस मीटर चौड़ा है, सनम इस आयताकार मैदान का तीन चक्कर लगाता है, तो उसके द्वारा कुल कितनी दूरी तय की गई। तो सबसे पहले एक चक्कर जो लगाएगा उसको परिमाप हम कहेंगे, तो एक चक्कर का निकाल लीजिए परिमाप कितना हो जाएगा। तो अगर आप देखिएगा, देखिए इस सबको देखिए कि देखना क्या है, क्वेश्चन खाली देखिए और आंसर फटाफट मारा जाता है इस सब प्रश्न के, समझे, इतना बनाने की आवश्यकता नहीं है। तो देखिए, लेकिन हम तो आपको शुरुआत नोट्स दे रहे इसलिए बता रहे हैं, तो हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ क्वेश्चन देखेंगे, आंसर ठोक देंगे। कैसे, तो देखिए यहाँ लम-, मैदान का लंबाई कितना है बीस और चौड़ाई कितना है दस, आयताकार मैदान है तो बीस दस तीस और तीस दूनी के कितना हो गया साठ। एक चक्कर में कितना मीटर आ रहा है तो साठ मीटर, वो कितना चक्कर लगा रहा है तीन, तीन बार चक्कर लगा रहा है, तो तीन बार में कितना हो गया तो साठ गुने तीन यानी एक सौ अस्सी हो गया। तो अब देखिए धीरे धीरे क्या करना है, आपको स्पीड बढ़ाना है, समझ गए। शुरू बार तो देखिए हम आपको विस्तृत बता देते हैं, लास्ट में आपको ट्रिकी भी बता देते हैं। तो यहाँ पर साठ दिया एक सौ अस्सी हो गया, ये आंसर हो गया। तो इस तरह से बहुत जल्दी जो है आप यहाँ पर काम कर सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिएगा एक प्रश्न है, एक वर्ग की भुजा ज्ञात कीजिए जिसका परिमाप चौबीस सेंटीमीटर है। तो क्या होता है, देखिए वर्ग का परिमाप बराबर क्या हुआ बताइए आप। तो वर्ग का परिमाप आपको दिया हुआ है ना, कितना दिया हुआ है बताइए, लिख लीजिए। तो वर्ग का परिमाप हमको दिया हुआ है कितना, चौबीस। चौबीस वर्ग का परिमाप बराबर कितना होता है, फोर गुने भुजा और इधर ही हो गया चौबीस, यहीं से काटिए ना, चार एकम चार और चार छक चौबीस, तो ए बराबर कितना हो गया छः हो गया, तो छः कर लीजिए। तो बहुत फास्ट आपको काम करना है, समझें। तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं इसको। यहाँ पर देखिए नीचे बना हुआ भी है, जो नोट्स परचेज कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर दिया हुआ है। तो देखिए आपको नोट्स भी देख लेना है, प्रैक्टिस सेट भी देख लेना है और यहाँ पर साथ में आपको वीडियो भी मिल जा रहा है। तो सारा कुछ आपको मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ कितने में, चार सौ निन्यानवे रुपये में। तो इससे और सुविधा क्या होगा, इसके साथ साथ सब सब्जेक्ट को आपको यहाँ पर कवर अप ट्रिकली किया गया है, तो सारे चीज़ों को आप जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक समबाहु त्रिभुज का परिमाप अठारह सेंटीमीटर है, तो उस त्रिभुज के भुजा ज्ञात कीजिए। कोई बात नहीं है, समबाहु त्रिभुज का परिमाप बराबर क्या होता है, थ्री गुने भुजा, और दिया कितना है परिमाप, परिमाप आ गया है अठारह, हो गया ना। तीन छक कितना हो गया अठारह, ए बराबर कितना हो गया छः, तो छः आंसर हो गया। क्या इसमें समय लगा हुआ, समय नहीं देना है, ठीक है। एकदम दिमाग में बैठा लीजिए और फटाफट इसका आंसर करते चलिएगा तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा। अब देखिए एक समपंचभुज का परिमाप पच्चीस है, उसके भुजा ज्ञात कीजिए, कोई बात नहीं है। सम पंचभुज का परिमाप का यहाँ फॉर्मूला लिखिए, तो फाइव गुने ए, अब परिमाप आया कितना है तो पच्चीस लिख दिए, परिमाप पच्चीस है। अब पाँच से कीजिए ना, पाँच एकम पाँच और पचा पच्चीस हो गया ना। तो इधर क्या बचा ए, ए बराबर कितना हो गया पाँच, ठीक है। तो ये पाँच इसका आंसर हो गया, इसका आंसर डी हो गया, ठीक है। तो देखिए ये अब यहाँ पर एक और है, एक सम अष्टभुज का, एक सम अष्टभुज का परिमाप चालीस सेंटीमीटर, उसकी भुजा का मान बताइए। सम अष्टभुज का मतलब क्या होगा, आठ गुने भुजा, और उसका परिमाप कितना दिया हुआ है चालीस, यहीं से कीजिए इस तरह से काटिएगा, आठ एकम आठ और आठ पच्चीस चालीस, ए बचल रह गया तो ए बराबर कितना हो गया पाँच हो गया, ए बराबर पाँच जो आपका सी में है, ठीक है। अब देखिएगा आपको कुछ महत्वपूर्ण सूत्र है वो भी हम आपको दे दिए हैं। आयत का परिमाप बराबर टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, वर्ग का परिमाप फोर गुने भुजा, अगर परिमाप फोर गुने भुजा है तो भुजा क्या होगा, परिमाप में चार से भाग दे दीजिएगा। समबाहु त्रिभुज का परिमाप तीन गुने भुजा, तो समबाहु त्रिभुज का अगर भुजा निकालना है तो परिमाप में तीन से भाग दे दीजिए।
ठीक है, तो ऐसा ही कर करके हम लोग सारा चीज़ को निकालते हैं। अब देखिए सम पंचभुज का परिमाप बराबर क्या होता है, पाँच गुने भुजा, तो सम पंचभुज का भुजा बराबर क्या होगा, परिमाप बट्टे पाँच। सम षष्ठभुज का परिमाप क्या होता है, छः गुने भुजा, तो सम षष्ठभुज का भुजा बराबर क्या होगा, परिमाप बट्टे छः। तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर सारे चीज़ों को देख लें परिमाप को। अब इसका नेक्स्ट जो है हम यहाँ पर क्षेत्रफल को लेकर के आएंगे। तो यहाँ पर देखिए एक से दो प्रश्न आपके पक्के आएंगे, तो परिमाप आपको जरूर क्लियर हो गया होगा, नहीं होगा तो आप फोन कर लीजिएगा और यहाँ पर सारी चीज़ की जानकारी ले लीजिएगा। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।